तो भैया देखिए, बात करेंगे आज एक ऐसी क्रीम के बारे में जो घाव भरने में एक रामबाण साबित होती है। यानी एक कई बार क्या है कि घाव ऐसे हो जाते हैं जो बाकी ऑर्नामेंट से ठीक नहीं हो पाते, डॉक्टर कई सारी एंटीबायोटिक भी दे देते हैं तो भी जो घाव भरने की जो हीलिंग प्रोसेसर होता है वो बहुत कम होता है, बहुत स्लो होता है और भरता नहीं है। कुछ केसेज में तो काफ़ी कम ज़्यादा डिले हो जाता है, यानी घाव भरता ही नहीं है। तो आज एक ऐसी क्रीम के बारे में बात करेंगे जहाँ पर सारी क्रीम फेल हो जाती है घाव भरने में, वहाँ पर फिर लास्ट में डॉक्टर इसको देखते ही हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे घाव होते हैं जो शुगर के कारण भरते नहीं है, जैसे कि डायबिटीज पेशेंट में देखे गए हैं कि घाव हो जाते हैं डायबिटीज शुगर ज़्यादा होने के कारण, फिर वो हीलिंग प्रोसेस में डिले हो जाता है, तो वहाँ पर ये रामबाण होती है, काम अच्छा करती है। तो दोस्तों कहने का मतलब है, बात करेंगे आज placentrex gel के बारे में, किस टाइप का जेल होता है, किस तरह से लगाए, कहाँ काम आएगा, तो सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए प्लेसेंट्रा एक ब्रांड आता है एल्बर्ट डेविड कंपनी का, तो कोठारी के रूप ये होता है, काफ़ी अच्छा कंपनी है, पुराना बहुत ज़्यादा है। अगर वाउंड है, घाव है, तो वहाँ पर डॉक्टर ऑइंटमेंट लिखेंगे अगर आप जाओगे तो। लेकिन ये जो placentrex gel है ये तभी ही प्रिस्क्राइब की जाती है जब बाकी ऑइंटमेंट डॉक्टर ने दे दी और काम नहीं की, यानी एक लास्ट हथियार की तरह काम आता है, फिर यही काम करता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि घाव हो गया आपने सीधा यही लगा लिया, सीधा यही नहीं लगाना है। आपको हो सकता है कि बीटाडीन वगैरह दे दें, पोविडीन आयोडीन वगैरह दे दें, ठीक है, कोई सिल्वरेक्स करी दे दें, तो वो एक एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। लेकिन अगर सब काम करना बंद कर देती है और काम नहीं आती तब ये डॉक्टर देते हैं, यानी लास्ट में देते हैं, समझ गए, ठीक है। बीस ग्राम का एक पीस करीब करीब एक सौ अस्सी रुपये के आसपास मिल जाता है, तो आगे दुकान पर आसानी से मिल जाएगा, डॉक्टर सलाह से यूज़ करना चाहिए। अब देखिए इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट आता है जो मेन वही है, तो दोस्तों इसके अंदर आता है ह्यूमन प्लेसेंटा एक्सट्रैक्ट 0.1 ग्राम। अब भाई क्या होता है ह्यूमन प्लेसेंटा एक्सट्रैक्ट? तो दोस्तों ये एक ह्यूमन अंग से ही लिया गया है, यानी मानव अंग से ये एक्सट्रैक्ट करके लिया जाता है, ठीक है, एक इंसान का ही एक अंग होता है। अच्छा, इसके अंदर होता क्या है कि बेसिकली इसके अंदर दोस्तों प्रोटीन्स होते हैं, और ये जो प्रोटीन्स होते हैं ना, ये हीलिंग को डिले होने से बचाते हैं और प्रोसेस को फास्ट करते हैं, यानी घाव को भरने में मदद करते हैं फास्ट रिकवरी से। एक्चुअली दोस्तों करता है क्या है कि ये जो इन्फ्लामेशन होती है घाव के ऊपर, सूजन होती है, उसको ये कम करता है, रेडनेस को कम करता है, ईचिंग को कम करता है, दर्द को कम करता है, और ब्लड फ्लो को इंक्रीज करता है उस एरिया में जहाँ पर इन्फेक्शन है या फिर घाव है। तो ब्लड फ्लो जब इंक्रीज होगा ना उस एरिया में, तो वहाँ के टिश्यूज जो होते हैं वो बनने स्टार्ट हो जाते हैं, और, और जो न्यूट्रिशंस होते हैं जो ब्लड के अंदर, वो जाके उस घाव को भरते हैं। तो कहने का मतलब है ब्लड फ्लो को ये हेवी करता है और इन्फ्लामेशन को कम करता है, जो ये जो प्लेसेंटा होता है। तो प्रोटीन्स होते हैं इसके अंदर अलग अलग तरीके के, एक ग्रुप होता है प्रोटीन का, वो ये काम करता है। तो किसी भी तरह का अगर वाउंड है, घाव है, चाहे कोई लग गई हो, चोट लग गई हो, या कोई क्रोनिक अल्सर हो, ठीक है, अल्सर हो जाते हैं, बहुत पुराने होते हैं, उसको भी ये भर सकता है, ठीक कर सकता है। पाँव के निचले हिस्से में ज़्यादातर देखा है कि ऐठन हो जाती है, वहाँ पर घाव हो जाता है, वहाँ पर दर्द, स्वेलिंग, इन्फेक्शन सब कुछ हो सकता है, तो वहाँ पर भी ये काम करती है। यानी किसी भी टाइप का अगर घाव है, वाउंड है, हीलिंग प्रोसेसर स्लो है वहाँ का, तो ये ठीक कर सकता है, उसको घाव को भर सकता है और काफ़ी ज़्यादा रिजल्ट अच्छा है इसका, डॉक्टर आसा, आसानी से दे सकते हैं। लेकिन ये टॉपिकली स्किन पे लगाया जाता है, ध्यान रखिएगा, खाने का नहीं है, आंखों के आसपास नहीं लगना चाहिए, ये इसकी सावधानी है। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते। लगाने के बाद कई बार ये हो सकता है कि जलन होने लगे, ईचिंग चलने लगे। अगर ये ज़्यादा चीज़ हो रही है तो डॉक्टर को बताना है, अदरवाइज होती नहीं है, बहुत कम चांस में साइड इफेक्ट करती है और घाव को जल्दी से जल्दी भर देती है, चाहे शुगर वाला पेशेंट ही क्यों ना हो। तो भैया संपूर्ण रिव्यू था placentrex gel के बारे में। यहाँ तक वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।